आपने तो वीडियो देख ही लिया होगा कि आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड, आज हम लोग edius में masking effect सीखने वाले हैं। edius में मास्क कैसे करते हैं। तो वी आर बैक फ्रेंड, स्वागत है आपका Shri Editz में। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपना edius ओपन कर लेते हैं। ये masking effect आजकल ट्रेलर में या टीजर में बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, तो हम लोग बहुत ही सरल वे में देखेंगे कि मास्किंग कैसे करते हैं, जिसके लिए हम लोग फोटोशॉप का सहारा लेंगे। वैसे मास्किंग तो इसमें भी हो जाएगा बट परफेक्ट नहीं होगा, तो आज हम पूरा देखेंगे। तो देखते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, वीडियो कुछ इसमें इंपोर्ट कर रहे हैं, जिसमें कि मैं यहाँ पर कुछ वीडियो रखा हूँ। ये वीडियो, सॉरी, ये वीडियो इंपोर्ट हो गया। हम लोग masking effect करना बहुत ही सरल तरीके से देखेंगे, बहुत ही इजी वे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस पे वीडियो हम लोग ड्रैग करते हैं। जो वीडियो हम लोग को फर्स्ट में रहना है वो वीडियो पहले हम टाइमलाइन पे लाते हैं। ओके, जैसे कि मैं चाह रहा हूँ कि ये वीडियो सबसे पहले टाइमलाइन पे आए, ठीक है। टाइमलाइन पे आने के बाद हम लोग वहाँ से स्टार्ट करेंगे जहाँ से पहले हम लोग डिसाइड कर लेंगे हम लोग कहाँ से स्टार्ट करना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ से चाह रहा हूँ कि स्टार्ट हो, इस पर हम क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग कट लगा देंगे। यहाँ से हम लोग कट लगाए और इसके पहले वाला पार्ट को हम लोग डिलीट कर देंगे और इसको फर्स्ट में लेके चल जाएंगे, ठीक है। और जहाँ से स्टार्ट करना है वो फर्स्ट फ्रेम पर रह के हम लोग को एक स्नैपशॉट लेना होगा, एक स्क्रीनशॉट लेना होगा, ठीक है। तो edius में स्क्रीनशॉट के लिए कंट्रोल टी का यूज होता है। कंट्रोल टी किए तो ये स्क्रीनशॉट हो गया, ठीक है। अब स्क्रीनशॉट ये कहाँ जाएगा, उससे पहले हम क्या करेंगे, जो फाइल में हम लोग एडिट करने वाले हैं उसमें हम लोग सेव कर लेंगे। तो मैं अपना इसमें डेमो में जो रखा हूँ, डेमो में हम लोग सेव कर लेते हैं, ठीक है। अब हम लोग कंट्रोल टी करते हैं तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे एक स्टिल फोटो क्लिक हो गया, ठीक है। इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग फोटोशॉप में ले जाएंगे। ये रहा अपना फोटोशॉप, सॉरी मेरा प्रोजेक्ट ओपन था पहले से। तो ये प्रोजेक्ट में हम लोग क्या करेंगे, वो फोटो को ड्रैग करेंगे, ठीक है। और ऐसा masking effect बनाने के लिए हम लोग क्या करना होता है कि हम लोग का बैकग्राउंड और जो ऑब्जेक्ट है उसको हम लोग अलग-अलग करना होता है। ऑब्जेक्ट को हम लोग पीएनजी में सेव करेंगे और बैकग्राउंड को हम लोग जेपीजी में सेव करेंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इसको अलग करते हैं।
तो अब आप देख पा रहे हैं इसमें जैसे कि एक दो तीन चार पाँच छः लोग हैं इसमें। तो आप चाहिए तो आप सबको बारी बारी से भी कर सकते हैं, सेम ही मेथड होगा, मैं लेकिन मैं एक ही पे करके आपको बता रहा हूँ, ठीक है, इस पे करके बता रहा हूँ। इसको हम लोग सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के लिए हम लोग यहाँ से सेलेक्ट सब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे तो ये सेलेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल तरीका से हम लोग देखेंगे। अब क्या हुआ कि सारे सेलेक्ट हो गए, सारे सेलेक्ट हमको लोग को नहीं चाहिए तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सारे को डिसलेक्ट करेंगे। तो मैं जल्दी से कर ले रहा हूँ, ये भी डिसलेक्ट हो गया। इसको हम क्विक सिलेक्शन के मदद से जल्दी जल्दी सेलेक्ट कर ले रहे हैं। आप लोग जितना अच्छा सेलेक्ट कीजिएगा उतना ही अच्छा इफेक्ट बनेगा, ठीक है। मैं तो रफली सेलेक्ट कर रहा हूँ जल्दी जल्दी बताने के चक्कर में, क्योंकि ताकि वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो, ठीक है। चलिए ये ऑलमोस्ट मैं सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। इसको इसको पीएनजी बनाने के लिए हम लोग कंट्रोल जे का यूज करेंगे, जैसे कि ये फ़ोटो बाहर हो जाएगा, ये पीएनजी। इसको हम लोग पीएनजी में सेव कर लेंगे। उसके लिए कंट्रोल अल्ट एस का प्रेस करेंगे और ये सेव टाइप ओपन करके यहाँ पर पीएनजी है, यहाँ पर पीएनजी है, हम लोग पीएनजी में फ़ोटो को सेव कर लेंगे, ठीक है। पीएनजी में फ़ोटो को सेव किए और उसके बाद ये जो फ़ोटो हुआ इसमें से ये फ़ोटो को रिमूव करना होगा। उसके लिए हम लोग कंटेंट अवेयर का इस्तेमाल करेंगे। इस पर हम लोग सेलेक्ट करके और इसका सिलेक्शन को थोड़ा सा एक्सपेंड कर दे रहे हैं, ठीक है। ये सिलेक्शन को एक्सपेंड कर देंगे 8, और उसके बाद एडिट में जाके कंटेंट अवेयर पर जाके इसको फिल कर देंगे, ठीक है। और यहाँ से ओके पे क्लिक करेंगे। अब ये क्या हुआ कि बैकग्राउंड अलग लेयर पर हो गया और हमारा ऑब्जेक्ट अलग लेयर पे हो गया, ठीक है। अब हम लोग इसको भी सेव करेंगे। इसको भी कंट्रोल अल्ट और एस के माध्यम से यहाँ पर जेपीजी है, जेपीजी में हम लोग वन नाम से इसको सेव कर ले रहे हैं, ठीक है। ये जेपीजी सेव हो गया। उसके बाद हम लोग इसको इसे हम फिर हम लोग edius में आ जाएंगे और इसको थोड़ा सा ये बाहर की तरफ करके वो पीएनजी को और फ़ोटो को हम लोग इंपोर्ट करेंगे। ये रहा हमारा पीएनजी, ये रहा हमारा फ़ोटो, और ये फ़ोटो को हम लोग फर्स्ट में लगाएंगे, उसके ऊपर हम लोग ये पीएनजी रखेंगे। हाँ, अब यहाँ से स्टार्ट होता है। हम लोग देखेंगे कितना जल्दी और कितना देर से हम लोग मूव करके फ़ोटो को लाना चाह रहे हैं, ठीक है। तो मैं चाह रहा हूँ कि फाइव या टेन फ्रेम के बाद वो फ़ोटो मूव हो। तो one two three four five six seven ऐसे ही मान लेते हैं यहाँ तक हम लोग चाह रहे हैं कि मूव होके आ जाए। तो यहाँ से हम लोग पीएनजी वाले लेयर को हम लोग कट कर देंगे और पीएनजी वाली लेयर के लास्ट फ्रेम पर रख के ही हम लोग क्या करेंगे, लास्ट फ्रेम पर रखकर हम लोग यहाँ से लेआउट में हम लोग लेआउट में की सेट करना होता है, ठीक है। तो लेआउट को हम लोग ओपन करेंगे और यहाँ से ये सारे की को इनेबल कर लेंगे। सॉरी, यहाँ पर से ये लेआउट में जाकर और यहाँ पे की फ्रेम लगा देंगे। इसके पूरा लास्ट में जाते हैं, यहाँ पर हम लोग की फ्रेम लगा दिए और इसके शुरू में जिधर से भी मूव करना है, टॉप से या बॉटम से या राइट से लेफ्ट से, जिधर से भी मूव करना हो, तो मैं चाह रहा हूँ कि लेफ्ट से मूव हो, तो इसको हम लोग लेफ्ट की तरफ ड्रैग कर देंगे। ओके, अब क्या हुआ कि यहाँ पर की की फ्रेम का वैल्यू कुछ और है और यहाँ पे उसका वैल्यू कुछ और है। अब यहाँ से यहाँ तक ये ड्रैग, यहाँ से यहाँ तक ये मूव होके आएगा, ठीक है, क्योंकि हम लोग यहाँ की वैल्यू कुछ और रखे हैं, यहाँ पर की वैल्यू कुछ और रखे हैं, ठीक है। इसको हम लोग यहाँ से ओके कर देते हैं। अब यहाँ पे हम लोग प्रीव्यू देखते हैं, ये देखिए ये मूव होके आया, ये फास्ट में है। अगर हम लोग चाह रहे हैं कि और थोड़ा स्लो आए तो इसको हम लोग यहाँ पर ये पीएनजी को थोड़ा और बड़ा कर लेंगे और लेआउट ओपन करके ये जो लास्ट वाला की फ्रेम है इसको हम लोग यहाँ पर मूव कर देंगे, ठीक है। अब क्या होगा कि इतना देर में आएगा, ठीक है। और यहाँ से ये जो बैकग्राउंड वाला है इसको भी हम लोग कट कर लेंगे और यहाँ से डिलीट कर देंगे और ये जो वीडियो है इसको इसमें अटैच कर देंगे। अब देखते हैं ये मूव होके आया और उसके बाद यहाँ से हम लोग वीडियो थोड़ा फास्ट कर देते हैं। उसके लिए अल्ट ई का यूज करेंगे और 300 हम लोग स्पीड कर देते हैं, ठीक है। और फिर हम लोग यहाँ से फिर स्लो कर देते हैं 100 इसका जनरल स्पीड पर, ठीक है। अब देखिए यहाँ से ये मूव होके आया और उसके बाद ये स्टार्ट हुआ, ठीक है। अब हम लोग चाह रहे हैं कि फिर दूसरा वीडियो ऐड करें, दूसरा वीडियो भी ऐड करते हैं। यह वीडियो ऐड हुआ, सेम वही मेथड होगा। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सोच रहे हैं कि यहाँ से वीडियो स्टार्ट हो तो यहाँ से कट कर लेंगे और ये फर्स्ट वाला पार्ट को डिलीट कर लेंगे और ये वीडियो को इसमें अटैच कर देंगे।
अटैच करने के बाद ये फर्स्ट फ्रेम पर ही रह के हम लोग एक स्टिल फ़ोटो क्रिएट करना होगा, जिसके लिए हम लोग कंट्रोल टी का यूज करेंगे तो एक और फ़ोटो स्नैप हो जाएगा, ठीक है। फिर हम फ़ोटोशॉप में जाएंगे और वो फ़ोटो को लाएंगे, फ़ोटोशॉप में रखेंगे और इसका बैकग्राउंड से पीएनजी हम लोग अलग करना होगा, ठीक है। ये फ़ोटो से ये ऑब्जेक्ट को हम लोग को अलग करना होगा। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, फिर ये क्विक सिलेक्शन टूल लेके सेलेक्ट सब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये इफेक्ट बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, इसको स्टेप बाय स्टेप देखिए सब समझ आएगा। ये भी प्रॉपर रूप से सम, ये भी प्रॉपर रूप से सेलेक्ट नहीं हुआ तो इसको भी हम लोग थोड़ा सा मैनुअल सेलेक्ट कर ले रहे हैं, ठीक है। चलिए ऑलमोस्ट सेलेक्ट हुआ। इसको हम लोग क्या करेंगे, वही कंट्रोल यहाँ पर थोड़ा सा रह गया है, एक सेकंड इसको हटा देते हैं थोड़ा सा। चलिए हो गया। इसको हम लोग क्या करें, कंट्रोल जे करेंगे तो ये अलग हो जाएगा। इसको भी हम लोग कंट्रोल अल्ट और एस से इसको पीएनजी में सेव करेंगे। याद रहे कि जो अलग हुआ है उसको पीएनजी में, जो फोटो अलग हुआ है उसको पीएनजी में, और जो बैकग्राउंड है उसको जेपीजी में सेव करना होगा, ठीक है। तो ये पीएनजी से इसको दो नंबर में हम लोग सेव कर देते हैं और इसका हम लोग बैकग्राउंड सेव नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि edius में देखते हैं इस, इस वीडियो पर वो पीएनजी को मूव कराना है, उसके बाद ये वीडियो प्ले हो जाएगा नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। तो इस पे हम लोग पीएनजी अलग कर लिए हैं तो इसको ऐड करते हैं, ठीक है। ऐड किया, मान लीजिए कि मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ से ये वीडियो चल रहा है तभी ये फ़ोटो मूव करे, तो ये वीडियो जहाँ तक ख़त्म हो जा रहा है वहाँ से ये पीएनजी को कट कर लेंगे और इधर राइट वाला पार्ट डिलीट कर लेंगे और फिर यही फ़ोटो पे क्लिक करके राइट लेआउट में जाएंगे और यहाँ पर भी वही सेम की फ्रेम ऐड करेंगे और फर्स्ट में जाके जिधर से भी मूव करना है उधर से, मान लीजिए कि मैं चाह रहा हूँ कि ये टॉप से आए वीडियो, फोटो जो ये पीएनजी है ये टॉप से आए, ठीक है। तो हम लोग टॉप पे करके इसको ओके कर देंगे। अब यहाँ से हम लोग को देखिए ये टॉप से आया, टॉप से आया। अब इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक म्यूजिक ऐड कर लेंगे। तो मेरे पास नॉन कॉपीराइट मैं म्यूजिक ऐड किया हूँ, मेरे पास है, इसको हम लोग लगा देते हैं। और ये जो ये जो मूव कर रहा है इस पे भी हम लोग क्या करेंगे, वाश इफेक्ट लगा देंगे, ठीक है। ये मेरे पास दो इफेक्ट है, साउंड है, मूव करने वाला, ये भी मैं साउंड दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और ये बैकग्राउंड म्यूजिक भी दे दूंगा, आप लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब ये इसको हम लोग यहाँ पर ड्रैग किए और जो इसका वेव है, ये वेव है, वेव को कोशिश करेंगे कि ये जो मूव हो रहा है इसके साथ मैच करे, ठीक है। तो ये यहाँ से मूव हो रहा है तो ये मैचिंग है, ठीक है। अब यहाँ से अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है, ठीक है। अब इस भी मूव पर, ये भी फोटो पे हम लोग क्या करेंगे, ये म्यूजिक कॉपी करके साउंड इफेक्ट डाल देंगे। अब देखिए इसका जो वेब है ये फोटो से बाहर हो गया, तो इसको भी हम लोग इसको एडजस्ट कर लेंगे क्योंकि ताकि लगे कि फ़ोटो के साथ में हुआ। अब प्रॉपर एडजस्ट हो गया, आप देखिए, ठीक है। साउंड थोड़ा ज़्यादा है हुआ। ऐसे ही करके आप बारी बारी से masking effect क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे कि ये भी वीडियो हुआ, इसको इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर कट कर देंगे और इसको डिलीट कर देंगे। उसके बाद अगर ये भी वीडियो रखना है, ये वीडियो रख लेंगे, या फिर एक और ये वीडियो है, ये वीडियो चाहे तो ये भी वीडियो हम लोग रख लेंगे। मतलब जो भी वीडियो पे masking effect बनाना है तो उसके फर्स्ट लेयर पर एक स्नैपशॉट लेना है, एक स्टिल इमेज लेना है, उसको फोटोशॉप में जाके उसका बैकग्राउंड और ऑब्जेक्ट अलग-अलग करना है। उसके बाद पहले बैकग्राउंड रख के उसको ऑब्जेक्ट को हम लोग मूव कर लेंगे और साउंड डालकर, और जिधर से भी मूव कराना उधर से मूव करा सकते हैं। ये देखिए। तो I hope कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें। Okay, thanks, bye bye.